है लो विडियो में हम बात करेंगे हातों के rheumatoid arthritis के बारे में और साथ ही कुछ effective stretching और standing exercises आज इस वीडियो में हम देखेंगे इसमें हातों के rheumatoid arthritis की बात कर रहे हैं इसमें हातों के छोटे छोटे जो joints हैं वो affect होते हैं जॉइंट्स में इंफ्लामेशन यानि की सूजन, दर्द और जक्डन रहती है, ऐसा तब होता है जब हमारा जो इम्यून सिस्टम है, वो हमारे जॉइंट्स की लाइनिंग जिसे हम साइनोवियम कहते हैं, उसे अटेक करता है, इसके कारण पेशेंट को सुबा जोडों में जक और मिटीज आ सकती हैं, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कुछ एफेक्टिव, मोबिलीटी और स्टेंडिंग एक्सराइजिस, जिससे आपके हाथों के जोडों की जो दर्द और जक्डन है, वो कम होगी और आपको रिलीफ मिलेगा, वीडियो में आगे आना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर कॉंटेक्ट करें, और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, और साथी साथ बेल आइकन दवारा ना भूलें, ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटि रेपिडेशन आप करें, और फिर इसे 10 रेपिडेशन तक बढ़ा दें, जिन एक्साइजिस में आपको होल्ड करने को कहा गया है, उन्हें आप शुरुआत में 5 सेकेंड होल्ड करें, और आगे जाके 10 सेकेंड तक इसे बढ़ा दें कli notifications Engagement देया हो बना, तक बढ़ा देंगेशन आपको य कि आ खाम जाकेंड तक जाबIs पुरुआत में आपको हो जाकेंड होल्डिस हैं, यstart जाप गजा भीतन की। झाल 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 वीवर्ज वीडियो में आगे अब हम जो strength exercises देखेंगे उन्हें भी आपको रोजाना करना है आप हर exercise के 10 repetition का 1 set करें फिर आगे जाके आप जब इन exercises को आसानी से करने लगें तब 1 set से बढ़ा कर 2 sets कर दें और 2 sets से बढ़ा कर 3 sets कर दें प्रा इंढ़ा कर दो inner Zoom में में हमाना डपकपी आपक बद्दाओ कर दें झाल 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 झाल